द्वितीयः पाठः। वर्णमाला व्यंजनानि। कुमार, ये तो जान गए हो ना कि वर्ण क्या होते हैं?
जी, सबसे छोटी इकाई जिससे शब्द बनते हैं।
सही कहा, वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। पिछले अध्याय में तुमने स्वर के बारे में जाना।
जी।
इस अध्याय में व्यंजन के बारे में जानते हैं। ये भी हिंदी भाषा के व्यंजन की तरह ही होते हैं। आओ सीखें। क कमलम कच्छपः। ख खगः खड्गः। ग गर्दभः गदा। घ घटः घटी। ण। च चमसः चमूः। छ छत्रम् छागलः। ज जम्बूफलम् जनकः। झ झषः झरः। ञ। ट टङ्कणयन्त्रम् टङ्कः। ठ ठक्कुरः ठक्कः। ड डमरुः डोला। ढ ढक्कः ढालम्। ण। त तक्षकः तरणतालः। थ थः थलसैनिकः। द दन्ताः दर्पणः। ध ध्वजः धनुः। न नयनम् नारिकेलम्। प पत्रम् पर्यङ्कः। फ फलम् फणः। ब बकः बल्लवः। भ भवनम् भिक्षुः। म मयूरः मर्कटः। य यज्ञः यतिः। र रजकः रज्जुः। ल लेखनी लता। व वनम् वर्तकः। श शङ्खः शशकः। शा षट्पदः षण्डः। स सर्पः समरः। ह हरिणः हंसः। पाठ सारः। चित्रों के माध्यम से व्यंजनों का ज्ञान कराना इस पाठ का उद्देश्य है।
व्याकरणम। जिन वर्णों के उच्चारण में मुख से निकलने वाली वायु के मार्ग में कोई रुकावट होती है, उन्हें व्यंजन कहते हैं। शुद्ध व्यंजन हलंत होते हैं। स्वर के संयोग से ही वे पूर्ण होते हैं। जैसे क, अ बराबर का, क, आ बराबर का।